जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर एक बार बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है आप सभी का। आज हम बात करेंगे कुंभ राशि और धनु राशि की जोड़ी के बारे में, यानी कुंभ राशि वालों की जोड़ी धनु राशि वालों के साथ किस तरह की रहेगी। अगर आपके प्रेम संबंध हैं, आपकी शादी हो चुकी है, आप मैरिड हैं या आपका कोई मित्र है, तो आपकी जोड़ी किस तरह की रहेगी जानेंगे आप इस वीडियो में। इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें व सुनें, तभी आप कुंभ राशि और धनु राशि की जोड़ी के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त कर पाएंगे। तो पहले कुंभ राशि के बारे में बात करेंगे, फिर धनु राशि के बारे में बात करेंगे, फिर थोड़ा सा इन दोनों के गुणों का मिलान करेंगे। कुंभ राशि वाले सच्चे अर्थों में अगर कहा जाए तो मानवीय गुणों से भरपूर होते हैं, उन्नतशील होते हैं, आधुनिक विचारधारा रखने वाले होते हैं, मानवीय और परोपकारी। और कुंभ राशि के लोग मानव जाति के प्रति प्रेम और समाज की बेहतरी के लिए कुछ भी कर सकते हैं। ये निष्पक्ष होते हैं और व्यवहारिक होते हैं, अपने विचारों को, जीवन को और अपनी स्वतंत्रता को पसंद करते हैं। अपने हर समय के बदलते विचारों की वजह से ये कभी-कभी थोड़ा जिद्दी भी होते हैं। अलग सोच रखने वाले लोगों से कुंभ राशि के लोग संबंध नहीं बना पाते हैं। इनकी उसी के साथ निभती है, या कहना चाहिए उसी के साथ रह सकते हैं, जीवन भर उसके साथ चल सकते हैं जो इनकी तरह ही बुद्धिमान होगा, वही इनका सही जीवन साथी बन सकता है। बहुत ज़्यादा सोचने वाले होते हैं। अगर कोई इनसे एक बार मुलाकात कर ले या बात कर ले तो वो इनसे बार-बार मिलना और बात करना चाहेगा। ये दोस्त बहुत जल्दी बना लेते हैं, लेकिन अगर दोस्ती में कोई इनसे झूठ बोलता है तो ये बहुत जल्दी जान लेते हैं और उससे दूर हो जाते हैं, या कहें तो दोस्ती नहीं रखते हैं, यानी रिश्तों में झूठ बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करते हैं। इस कारण इनका स्वभाव जिद्दी होता है, क्रोधी भी हो जाता है। कभी-कभी क्रोध आने पर ज़्यादा क्रोध करते हैं, इन पर झूठे आरोप भी कई बार लगते रहते हैं। प्रेम के मामले में दिखावा नहीं कर पाते, जिससे प्रेम करते हैं उसको प्रेम करते हैं। अपने प्रेम पर एकाधिकार रखने की कोशिश करते हैं, इनका प्यार सिर्फ इनका हो ऐसा सोचते हैं कुंभ राशि वाले। और इनको मनाने के लिए सिर्फ इनसे एक अच्छे से बात करना, कहना चाहिए दिलचस्प वार्तालाप इनसे की जाए तो बस कुंभ को आकर्षित करने के लिए इससे बढ़िया कोई उपाय नहीं होता है। खुलापन पसंद करते हैं, कल्पनाशील होते हैं, जोखिम की इच्छा रखते हैं। इनसे जो प्रेम करता है या इनसे जो शादी करता है उसमें ईमानदारी सबसे ज़रूरी है। प्यार में वफादार और प्रतिबद्ध हैं, हक जताने वाले नहीं हैं। अपनी स्वतंत्रता भी चाहते हैं, अपने साथी को स्वतंत्रता, स्वतंत्रता भी देते हैं, बराबर का मानते हैं।
सहानुभूति, संवेदनशीलता, दार्शनिकता, ये गुण कुंभ राशि वालों में पाए जाते हैं। सुंदरता के प्रशंसक होते हैं कुंभ राशि के लोग और खुद भी बहुत आकर्षक होते हैं। ये हमेशा अपने ज्ञान का विस्तार करने की सोचते रहते हैं। इन्हें विज्ञान से जितना प्रेम होता है उतना ही अध्यात्म से भी प्रेम होता है। आसानी से उत्तेजित नहीं होते हैं, धैर्यवान होते हैं, लेकिन क्रोध आने पर ज़्यादा क्रोध करते हैं। प्रगतिशील दृष्टिकोण रखते हैं। अपने निजी जीवन में, निजी समय में, अपने निजी स्थान में किसी की दखलंदाजी पसंद नहीं करते हैं और अगर कोई दखलंदाजी करता है तो ये तनाव में आ जाते हैं। कुंभ राशि के लोगों के साथ प्यार करने का मतलब उनके कलात्मक और बौद्धिक रुचियों को साझा करना है। अपने साथी के लिए सब कुछ एकदम सही करना चाहते हैं। इनका प्यार और शादी के प्रति रवैया तार्किक और बौद्धिक होता है। केवल प्रेम दिल से नहीं करते हैं, मन से भी करते हैं, दिमाग से भी करते हैं। यानी दिमाग से भी प्यार करना एक अच्छे रिश्ते की निशानी होती है, मिलनसार होते हैं। धनु राशि वालों की बात करें तो धनु राशि के स्वामी बृहस्पति हैं, अग्नि तत्व प्रधान राशि है और कुंभ राशि वायु तत्व प्रधान राशि थी, उसके स्वामी शनि थे और यहाँ पर स्वामी बृहस्पति हैं और अग्नि तत्व प्रधान राशि है, जानना आवश्यक है। धनु राशि के जातक काफ़ी उदारवादी, आदर्शवादी होते हैं, थोड़ा मजाकिया भी होते हैं और खुले माहौल में रहना पसंद करते हैं। अपनी आज़ादी में ये भी खलल पसंद नहीं करते हैं, जिज्ञासा से भरे और घूमने फिरने के शौकीन होते हैं। अगर किसी के साथ इनकी सही से मित्रता हो गई तो फिर ये बहुत वफादार, भरोसेमंद और समर्पित साबित हो सकते हैं और अपने जीवन काल में अपनी संस्कृति की विविधता का आनंद लेना पसंद करते हैं। धनु राशि के लोग महत्वाकांक्षी होते हैं और अपने लक्ष्य पहले से बड़े लक्ष्य तय करने में इनका विश्वास होता है। कभी-कभी ज़्यादा उत्साह में आकर ये कुछ ऐसे काम कर सकते हैं जिनके परिणाम अच्छे नहीं भी होते हैं और फिर इनमें असुरक्षा की भावना भी आ जाती है। अपने मित्रों में काफ़ी लोकप्रिय होते हैं और इनके मित्र कई प्रभावशाली लोगों से भी मित्रता इनकी रहती है। हालांकि इनसे ईर्ष्या करने वाले भी काफ़ी होते हैं, लेकिन इन्हें ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचा पाते। धनु राशि वाले काफ़ी सकारात्मक ऊर्जा से भरपूर होते हैं। ये भी कहा जा सकता है कि धनु राशि वाले काफ़ी खुले विचारों के होते हैं, जीवन के अर्थ को अच्छी तरह समझते हैं, दूसरों के बारे में जानने की कोशिश करते रहते हैं, रोमांच प्रिय होते हैं, आत्मविश्वासी होते हैं, अत्यधिक महत्वाकांक्षी और स्पष्टवादी होते हैं। लेकिन स्पष्टवादिता के कारण कई बार ये अपने दूसरे लोगों की भावनाओं को ठेस भी पहुंचा देते हैं, ज़्यादा स्पष्ट बोलने के कारण। तो इनके अनुसार जो इनके द्वारा जांचा परखा हुआ वही सत्य है। धनु राशि वालों को ईमानदारीपूर्ण व्यवहार करने वाले व्यक्ति पसंद आते हैं। इनके जीवन में भौतिक सुखों का भी महत्व होता है और सामान्यतः सुखी और संपन्न जीवन व्यतीत करते हैं। कुंभ और धनु दोनों ही राशियों के लोग साथ में मिलकर दोस्ती और लगाव का एक मजबूत बंधन बना सकते हैं।
ये अपना जीवन मौज मस्ती से जी सकते हैं, लेकिन इनके प्रेम संबंधों में गलत फहमी नहीं आनी चाहिए। कुंभ और धनु राशि के लोग एक दूसरे के साथ बात करते हैं, रिश्ते को आगे बढ़ने का मौका देते हैं। वहीं कुंभ राशि को धनु राशि का आत्मविश्वास आकर्षित करता है। कुंभ राशि वाले धनु के सभी सीक्रेट अपने पास रखते हैं। जहां तक कुंभ राशि और धनु राशि के संबंधों की बात होती है तो जब इनका रिश्ता एक बार बन गया तो बेहद मजबूत रिश्ता होता है। धनु राशि और कुंभ राशि की अनुकूलता उनकी समान रुचि के कारण स्वाभाविक सी लगती है। दोनों साहसिक, उत्साही और मिलनसार होते हैं। दोनों को थोड़ा सा आराम करना भी पसंद होता है और जीवन में जैसा मिलता है उसको वैसे ही लेते हैं। भावनाओं से संचालित नहीं होते। इनकी बातचीत थोड़ी बौद्धिक स्तर पर होती है। पारस्परिक स्वतंत्रता बनी रहती है क्योंकि दोनों मुक्त रहना चाहते हैं। स्वभाव में अंतर के कारण इस रिश्ते की अनुकूलता में कोई अड़चन नहीं आती। कुंभ और धनु राशि की जोड़ी के बीच एक रोमांचक संबंध हो सकता है। वो दोनों एक साथ में रोमांचक, साहसिक और मज़ेदार गतिविधियां कर सकते हैं और कुंभ राशि और धनु राशि वाले एक सक्रिय और साहसिक जीवन जीना पसंद करते हैं। इन्हें घूमना फिरना, मौज मस्ती करना पसंद होता है। कुंभ राशि और धनु राशि के संबंधों में धनु राशि का स्वभाव और ऊर्जा का स्तर ज़्यादा होता है और कुंभ राशि हमेशा इस बात से आकर्षित होते हैं। कुंभ राशि के स्वामी सनु शनि हैं और धनु राशि के स्वामी गुरु हैं। शनि और गुरु जब मिलते हैं तो आध्यात्मिक माहौल बनना तय हो जाता है। कुंभ राशि के स्वामी शनि और धनु राशि के स्वामी बृहस्पति दोनों ही एक दूसरे को सम मानते हैं, तो कुंभ राशि और धनु राशि का रिश्ता कभी भी ज़्यादा उबाऊ नहीं होता है। यानी कुंभ और धनु राशि का रिश्ता कभी भी ज़्यादा खराब नहीं होता है। सदैव रोमांच की तलाश में होते हैं। दोनों दोनों हमेशा रिश्ते को जीवंत बनाने की कोशिश करते रहते हैं। कुंभ राशि और धनु राशि का रिश्ता लंबे समय तक जारी रह सकता है। दोनों एक दूसरे का साथ अच्छा निभाते हैं। कुंभ राशि के लोगों में सामाजिक परिस्थितियों और मुद्दों को हल करने की गजब क्षमता होती है। धनु राशि के लोगों को कुंभ की यही खूबी आकर्षित करती है। वहीं कुंभ राशि के लोग भावनात्मक और थोड़ा सा लचीले स्वभाव के होते हैं और धनु राशि के लोग थोड़े से चंचल होते हैं, लेकिन दिमाग को शांत और स्थिर रखने में सक्षम होते हैं। अगर धनु राशि का पुरुष है और कुंभ राशि की महिला है तो धनि धनु राशि का पुरुष और कुंभ राशि की महिला के बीच हमेशा आपस में बनती है। दोनों के बीच अच्छी समझदारी होती है, जीवन में विविधता चाहते हैं और एक दूसरे की इच्छाओं को पूरा करने में सक्षम होते हैं। धनु राशि का पुरुष बौद्धिक प्रेरणा देता रहता है और कुंभ राशि की महिला उनके रचनात्मकता को बढ़ाने में मदद करती है। दोनों एक दूसरे को प्रेम करते हैं, दोनों जीवन में विविधता भी पसंद करते हैं। धनु राशि का पुरुष और कुंभ राशि के महिला आपस में संबंध अच्छे हो सकते हैं।
धनु राशि की महिला और कुंभ राशि का अगर पुरुष है तो एक दूसरे में सच्चा प्रेम और खुशी पाने की संभावना इसमें भी अच्छी है। स्त्री को पुरुष की स्वतंत्रता उतनी ही पसंद है जितना पुरुष को, और ये चीज़ उसे स्त्री की ओर आकर्षित करेगी। और अधिकतर महिलाओं में जो होती है, इस रिश्ते में जोश की कोई कमी नहीं होती है, लेकिन कोई निर्भरता नहीं होगी, वे एक दूसरे से प्रेम करेंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा निर्भरता की की ज़रूरत कभी महसूस नहीं करते। कुंभ राशि के पुरुष का जीवन के प्रति प्रेम और उसका उस, उसका उत्साह धनु राशि की महिला को पसंद है। कुंभ राशि और धनु राशि के रिश्ते में बहुत सारी अनुकूल चीज़ें हैं, फिर भी इनके बीच कभी वाद विवाद हो सकता है। कभी कभी धनु राशि के लोग कुंभ राशि वालों को अपनी बातों से तनाव दे देते हैं, लेकिन बुद्धिमान कुंभ राशि के लोग इसे शांति से आगे निकाल लेते हैं और अपने साथी को ज़्यादा परेशान नहीं कर करते हैं। जब इनके बीच का वाद विवाद आगे बढ़ जाता है तो फिर इनके रिश्ते में कई मुश्किलें आ सकती हैं, ये भी ध्यान रखने की बात है। धनु राशि वाले हमेशा स्वतंत्र रहते हैं और अपने समय का आनंद लेना चाहते हैं, जबकि कुंभ राशि वाले जीवन में अपने सुरक्षा की तलाश करते हैं। यही कारण होता है कि इनके पास वाद विवाद में जन्म इनके इनके दोनों के बीच वाद विवाद का जन्म हो जाता है। कुंभ राशि और धनु राशि को अपने बीच रिश्ता बनाए रखने के लिए, स्थिरता बनाए रखने के लिए बेहद आवश्यक होता है कि एक दूसरे को समझें, इधर उधर की बातें बातों में गलतफहमी ना पालें और एक दूसरे से वाद विवाद ना करें। एक दूसरे के अजीब और अप्रत्याशित व्यवहार को भी संभालना जरूरी होता है, क्योंकि कुंभ राशि के लोग थोड़ा सा और धनु राशि के लोग आपस में एक दूसरे की जब निंदा करने लगते हैं, यानी एक दूसरे की बुराई करने लगते हैं, तो फिर दिक्कत हो जाती है, क्योंकि वायु तत्व और अग्नि तत्व का मिलन थोड़ा सा फिर खतरनाक हो सकता है, क्योंकि बिना हवा के आग का जलना भी मुश्किल होता है, तो ज़्यादा हवा आग को बढ़ा देती है। कुंभ और धनु राशि के बीच कई बार अहम भी देखा जाता है, जिसका इनके रिश्ते पर विपरीत प्रभाव पड़ सकता है। कुंभ राशि और धनु राशि वालों को अपने बेहतर, अपने बीच बेहतर तालमेल स्थापित करने के लिए मेहनत करनी चाहिए, गंभीर प्रयास करने चाहिए। इस तरह वे एक दूसरे के साथ समर्पित और सम्मानजनक संबंधों का निर्माण कर सकते हैं। कहा जा सकता है कि कुंभ राशि और धनु राशि के संबंध अनुकूलता के आधार पर औसत से अधिक होंगे और ये जोड़ी अगर थोड़ी सी बातों का ध्यान रखा जाए, आपस में वाद विवाद से बचा जाए, एक दूसरे को समझने का प्रयास किया जाए, तो ये कुंभ राशि और धनु राशि की जोड़ी एक अच्छी जोड़ी साबित हो सकती है। तो मित्रों, आज मैंने आपको राशियों के आधार पर यह बतलाया कि कुंभ राशि और धनु राशि के बालों की जोड़ी किस तरह की हो सकती है। मेरी बताई हुई स्थितियों में बदलाव भी हो सकता है, क्योंकि किसी भी रिश्ते में प्रेम और विश्वास महत्वपूर्ण होता है।
तो अपने रिश्ते को आप प्रेम और विश्वास से निभाएं तो फिर किसी भी राशि का आपका साथी क्यों ना हो, आपकी जोड़ी अच्छी ही जमेगी, अच्छी ही रहेगी। आप सभी स्वस्थ रहें, आयुष्मान रहें, धनवान रहें, ऐसी मेरी श्री कृष्ण भगवान से प्रार्थना है। जय श्री कृष्ण।